यूनिवर्स का ज़माना है बॉस आजकल, लेकिन एक फ्रेंचाइज ऐसी है जो ये सब कूल होने से बहुत पहले ही काफ़ी दूर की सोच रही थी। धूम की बात कर रही हूँ मैं, जिसका हर एक पार्ट फिल्म कम और एक्सपीरियंस ज़्यादा लगता है। थिएटर में बैठते ही नई दुनिया के दरवाजे खुल जाते हैं। टोटल तीन मूवीज बनाई गई जिन्होंने वर्ल्ड वाइड पूरी दुनिया में ऑलमोस्ट 800 करोड़ का बिजनेस किया और इज्जत 8000 करोड़ से भी ज्यादा वाली कमाई। लास्ट पार्ट Dhoom 3 ऑलमोस्ट 10 साल पहले 2013 में रिलीज हुआ था, जिसके बाद YRF ने स्पाई यूनिवर्स पे पूरा फोकस शिफ्ट कर दिया। तो फिर आज धूम की बात क्यों, ये सवाल आपके दिमाग में इस वक्त घंटी जरूर बजा रहा होगा, क्योंकि बॉस सोशल मीडिया पे एक न्यूज जमकर बवाल काट रही है, बताने की जरूरत शायद है नहीं। इसकी हेडलाइन dhoom 4 से शुरू होती है। dhoom 4 में shahrukh khan, जो लोग सिनेमा में डूबे रहते हैं उनको ये न्यूज बहुत पास से छूकर जरूर गुजरी होगी पिछले 3-4 दिनों में। ऑनेस्टली ये न्यूज कम और सपना ज्यादा लगता है, और जब सपना देख ही रहे हैं तो फिर कंजूसी क्यों करनी, थोड़ा बड़ा देख लेते हैं। जब फिल्में बनाई पब्लिक के लिए जाती हैं तो फिर पब्लिक से ही पूछ लेते हैं ना कि फिल्म में उनको किसको देखकर सबसे ज्यादा मजा आएगा। बॉस मेरे हिसाब से सबसे जरूरी ये होगा कि हम धूम फ्रेंचाइज को टोटली Reboot कर दें, माने पुराने वाले एक्टर्स सारे के सारे चेंज कर दिए जाएं। और जैसा आप जानते ही हो, धूम फ्रेंचाइज की असली पावर इसके विलन्स होते हैं, वो कैरेक्टर जो लीगली शैतान है लेकिन दिल से हीरो मटेरियल। तो भैया मेरे पास 3 नामों की लिस्ट है जो एकदम सूट करेंगे धूम फ्रेंचाइज में लीड रोल प्ले करने के लिए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो ध्यान रखनी है वो ये कि धूम फ्रेंचाइज को पैन इंडिया रिलीज करना है, इसीलिए कास्टिंग भी वैसी ही होनी चाहिए। सबसे पहले तो सबके फेवरेट द बादशाह shahrukh khan, ये बंदा अगर धूम फ्रेंचाइज में घुस गया तो पैसा ही पैसा होगा बाबू भैया। एस आर के इन नेगेटिव कैरेक्टर, दोस्त इस कॉम्बिनेशन के लिए पब्लिक बिल्कुल रेडी नहीं है। डर और बाजीगर वाला परफॉर्मेंस एक बार फिर से ब्रिंग इट ऑन। दूसरा नाम इंडियन सिनेमा के CEO the rocking star Yash, जो केजीएफ से बाहर निकल के अब पूरी दुनिया पे रूल कर सकते हैं धूम के बैड गाय बन के। पता है कि नहीं आपको, यश बहुत जल्दी बिग बजट फिल्म रामायण में रावण का कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं, जिसके बाद इनकी फॉलोइंग नेक्स्ट लेवल पे होगी। तीसरा नाम अनडाउटेडली prabhas का है सर। ये बंदा पैन इंडियन सिनेमा का फेस है, अगर बाहुबली नहीं आती तो हम नॉर्थ साउथ में फंसे रह जाते। साहो में एक trailer मिला था prabhas का, smart guy half villain style में, लेकिन फिल्म का विजन गड़बड़ निकला, जिस वजह से प्रोजेक्ट काम नहीं कर पाया। बस एक अच्छा डायरेक्टर और prabhas का स्टारडम, बाकी काम पब्लिक खुद कर देगी। पैन इंडिया में इससे बेस्ट कॉम्बो दूसरा नहीं होगा, लगी शर्त। ये तो हो गई लीड कैरेक्टर की बात, लेकिन फिल्म वही परफेक्ट बनती है जिसमें हीरो के सामने खड़े होने वाला विलन, इस केस में पुलिस एकदम टक्कर का हो। ऑप्शन नंबर 1 विकी कौशल। भाई साहब ये बंदा गिरगिट के जैसा है, कुछ भी बना लो कुछ भी करा लो, धूम में स्टाइल विलन की तो एक्टिंग का कोटा ये पूरा करेंगे। सोचो अगर उरी और सैम बहादुर वाले स्टाइल में विकी द पुलिस ऑफिसर हाथ धोकर पीछे पड़ जाए किसी भी चोर के, ये फेस ऑफ आग लगा देगा आग। ऑप्शन नंबर 2 रामचरण। भैया आज ऑलमोस्ट 1.5 साल बाद भी आरआरआर का ये ओपनिंग सीन मेरे दिमाग से बाहर नहीं निकलता। बस रामचरण की ड्रेस थोड़ा सा चेंज करनी है और पुलिस कैरेक्टर में ये बंदा किसी भी चोर का पैंट गीला कर देगा, plus pan India following solid है। ऑप्शन नंबर 3 द animal ranbir kapoor. गौर से देखो इस फोटो को आप, कोई कैसे मना कर सकता है इस ट्रांसफॉर्मेशन वाले लुक को 3 घंटे देखने से। ranbir kapoor versus S R के हो या फिर ranbir kapoor वर्सेस यश और prabhas, भाई इन लोगों के बीच में जंग नहीं वर्ल्ड वॉर लड़ा जाएगा। परफेक्ट कास्टिंग साबित होगी। और बताने की जरूरत शायद है नहीं कि रणबीर की फॉलोइंग न्यू जनरेशन में टॉप लेवल की है, जिसका सबूत animal का कलेक्शन 900 करोड़ पार। वैसे दो एक्टर्स और हैं यार जिनको मैं धूम फ्रेंचाइज में किसी भी रोल में एक्सेप्ट कर लूंगी सपोर्टिंग कैरेक्टर्स में। पहला नाम संजू बाबा, इनको चाहे ईविल बना दो या फिर कॉमेडी अवतार में घुसा दो, इनके बिना कोई भी बड़ा पैन इंडिया प्रोजेक्ट अधूरा सा लगता है। और दूसरा नाम लॉर्ड बॉबी देओल, animal के बाद मैं वेट नहीं कर सकती इनको वापस किसी फिल्म में देखने के लिए, ईविल हुआ तो मजा आ जाएगा। तो बॉस dhoom 4 के लिए ये मेरी लिस्ट है, अब मौका आपका है अपनी सोच बताने का। क्या पता सरस्वती जी आज आपकी जुबान पे बैठी हूँ, सोच समझ के बोलना। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय।